Instagram comment setting केसे करे वो तो मैं आपकी करवाने वाला हूँ जिसके बाद आपको एक भी negative comment नहीं आएगी बिल्कुल भी आपको comment के अंदर abuse नहीं किया जायेगा WhatsApp setting में आपको करा दूँगा बट उससे पहले मैं आपको कुछ बताने चाहता हूँ देखिए guys आप लोगों ने देखा होगा जितने भी Instagram पर बड़े-बड़े influencer है जिनके 10 million, 20 million, 30 million, 50 million, 100 million जिनके बहुत जादा followers है million में followers है, उनकी पर Reals पर millions में views आते है जब आप उनके Comment Box चेक करते हो न तो आपको सभी Comment ऐसी नजर आता है Very nice video, Wonderful मतलब कहने का ये है कि हर कमेंट आपको positive नज़र आएगी कोई भी negative comment उसके अंदर नज़र नहीं आती कहने का मतलब ये है उन लोगोंने क्या रखा है जिसकी बज़े से उनको कोई भी potentially spam और offensive negative comment नहीं आती सभी positive आती है उन्होंने filter लगा रखे अब filter केसे लगा रखे है क्या इन्स्टाग्राम से कॉंटेट किया इसके लिए कि हमारी कमेंट पर फिल्टर लगा तो कोई भी नेगेटिव कमेंट नहीं नहीं खुल से लगा रखे है तो भाई आप भी तो लगा सकते हो आपको नो लिज नहीं है आप शोटे क्रेटर हो इसलिए आपको नहीं पता है अरे कोई भी एसी कमेंट नहीं आएगा जिसको देखकर आप डिमोटिवेट होगे कोई भी आपको कमेंट बोक्स के अंदर अब यूज नहीं कर पाएगा तो केसे होगा भाई सब कुछ बताता हूं देखिए अगर आपको किसी एक डिल्स पर बहुत ज़्यादे गाल्या पढ़ लेता हूं इंसाग्राम एडि यूज यह फिर मैं यह वाली ले लिए ये वाली ले लिए देन मैंने कमेंट पर किलिक किया जैसी आप कमेंट पर क्लिक करते हो तो यहां पर देखो को C only यहां पर आपको कुछ ओप्सन दियर जाते है जो कि मैं आपको सोटकट में एक्सप्ल हो, यहाँ पर देखो, फिर्स बाद कोई भी ओफेंसीब कमेंट, कोई भी नेगेटिव कमेंट आपको नहीं घाएगा, मैं सोटकट में बता रहा हूँ, आगे समझे लेना सब कुछ यह फीचर ठीक है? इसके अलबाद आपको चाहता होगे, आपको कमेंट बॉक्स में कोई भ करना है तो यहां पर आपको नीचे मिल जाएगा देखो यह वाला कमेंट मैंनिस कस्टम वर्ड्स एंड प्रेज़ यह आगया आपको एक्स्प्लें कर दूँगा आप एक के लिए भी कर सकतो जो जो गालिया आपको जादे पढ़ रही है जो जो गलत कमेंट आपको आ रही है वो सब आपको यहां पर किलिक करके उन सब वर्ड को यहां पर आपको एड कर दना होगा जैसे कि मैंने यहां पर कुछ वर्ड लिस्ट किया हुआ है इस तरीके से और इसके आपको गाल यह न जरा गिये होगी यहां से आपको इसको on कर देना है इसके बाद वो word add करके ठीक है तो यह सब तो आपको कर नहीं है एक reels का यह सिर्फ एक reels का है अब अगर आप चाहते हो इस reels पर वोही लोग आपको comment करें भाई मैं एक reels का तेजी की साथ कर रहा हूँ उसके बाद मैं आपको अराम से explain करूँआ इसके बाद है allow comment from इस पर click करके अगर आप यहाँ पर किसी को block करना चाहते हो कि यह बंदा मीजे comment ना कर पाई भाई इस reels में वो कर चुका है तो क्या फायदा होगा नहीं करना है यहाँ पर तो यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि इस reels पर आपको कोई भी GIF send ना करे तो यहाँ से आप इसको off कर सकते हो यह फिर आप चाहते हो कि आपको comment स्रिफ वो ही कर पाई जो आपके followers है तो यहाँ पर allow comments from पर click करके everyone की जहाँ आपको your followers कर देना है या फिर आपको जिनको आपने follow कर रखा है people you follow उसको select कर लेना है या फिर आपको जो आपको follow करते है और जिनको आपने follow कर रखा है वो कर सकते है वो select कर लेना अभी मैं everyone कर रहा हूँ लेकिन अब मैं आपको आराम से explain करूँगा यह तो था मैं आपको बताऊंगा वो सब्सेटिंग आपको अभी ओन करना होगा ठीक है यहाँ पर आपको स्क्रोल करना है जैसे ही आप स्क्रोल करते हो देखो यहाँ पर लिखा रहे है ध्यान से देखो hidden words इस पर आपको click कर देए अब देखेगे यहाँ पर लिखा है unwanted comments and message requests अगर आप चाहो तो इसके साथ message request की भी setting कर सकते हो जिससे कि आपको message में कोई गाली ना दे लेकिन मैं खाली comment की कर रहा हूं अगर आप चाहो तो भाई इसको जो मैं explain comment कर रहा हूं खाली समझ लेना कि देख लेना ये वीडियो मैंने आपको A to Z explain किया है नीचे description मिल जाएगा देख लेना don't worry मैं खाली comment की कर रहा हूँ अब ध्यान से देखिए जैसे ही यहाँ पर आप hide comments को on कर दोगे अब देखे गए scene क्या होगा यहाँ पर आपको नीचे option आया है इसके बाद advance comment filtering कई बार ऐसा होता है कि comment से ही होता है लेकिन Instagram का जो filter है वो सोच लेता है कि comment गलत है तो आप advance कर दीजिए वो एक बार अच्छे से फिर से उसको comment को मालो comment गलत है Instagram ने पकड़ लिया और उसको hide कर दिया तो ऐसे में वो एक बार filter करेगा फिर से comment से ही होगा तो वो फिर से उसको बार लियाएगा तो यहाँ पर अब ध्यान दे सुनो हमने hide comment on कर दिया है अब इसका मतलब को समझो ये दोनों setting आपको on कर देना है अगर आप message के लिए भी करना चाहता हो तो आपको ये भी कर देना होगा request message का लेकिन मैं नहीं कर रहा हूँ भाई खाली comment कर लेते है अब देखो ये filter on होने के बाद जितनी भी जो potentially comment होती है इस पे है लाइक एक ही comment बार बार किया रहा है बकवास comment है and comment के अंदर उल्टे सीधे link share किया रहा है इसके लावा और आप लोगों ने देखा होगा praises वो तो मैं आपकी आगे setting कर रहा हूँगा बट आप लोगों ने देखा होगा ऐसी भी comment आती है जो offensive comment होती है ऐसी comment जिन में आपको धंकिया दी जारी है आपको गालिया दी जारी है आपको उल्टा सीधा बोला जा रहा है तो उन सब comment को instagram automatic अपने hide folder में कर देगा अगर ये setting आप on कर देतो जितना भी देखो यहाँ पर clearly लिखा हुआ है ये देखो potentially offensive और spam separate section है instagram का एक अलग से जो कि आप hide filter के नाम से जानोगे वो आपको जब hide हो जाएगी comment वो जब आप deals पर click करके comment box में जाओगे तो वहाँ पर tree icon पर click करोगे तो वहाँ पर आपको एक hide filter मिल जाएगा उसमें आपको नजर आजाएगी वो सब comment जो गलत है offensive है तो अब देखे इसको on करने से कोई भी negative comment अब आपको नहीं आएगा अगर कोई बंदा आपको negative comment करता है जिसमें आपको धमकी दी जारी है या फिर गलत link share कर रहा है इसके अलावा वो आपको गाली वेगरा दे रहा है कहना का मतलब है negative comment है Instagram उसको hide कर देगा वो comment या तो आपको नजर आएगी या फिर उसको नजर आएगी जिसने किया है तीसरे बंदा को वो comment नजर नहीं आएगी समझ माँ आगी आपकी public को वो comment नजर नहीं आएगी public को नहीं पता चलगा कि आपको इतनी negative negative comment आती है वो सिर्फ आप देख से तो कहाँ पर अपने comment के hide folder में जाके वहाँ पर आपको ही नजर आएगी किसी और को नजर नहीं आएगी इसके अलावा जिस बंदे ने किया है उसको नजर आएगी वो सोज़ रहोगा सब को नजर आएगी अरे भाई वो पागल है ऐसे ही ये जितने भी influencer है ये filter on रखते है ये वाला filter सबने on करका है आप भी on कर लीजिए तिर इसके बाद आपको नीचे की और आने एक AC सेटिंग है जिसके बाद आपको एक भी गाली नहीं आएगी मैं guarantee दे रहाँ AC कमेंट जेसी कमेंट से आपको नफरत है कि मेरे को for example आपको love वाली emoji जो होती है जिसमें heart होता है example दे रहाँ heart वाली emoji से आपको allergy है कि ये मिज़े नहीं आने चाहिए आपके कमेंट box में कोई भी नहीं कर पाएगा इसके अलावा आपको किसी भी word से ये किसी भी line से कोई AC line है जिससे आपको नफरत है और कमेंट box में बंदे करते है आपको गुस्सा आता है या फिर कोई ऐसा word है example abuse कर रहा है कोई AC गाली है जिससे आपको allergy है आप उसको नहीं देखना चाहते नहीं कर पाएगा तो उसके लिए हमें क्या करना होगा देखे यहाँ पर सबसे पहले आपको hide comments को on कर देना है कर दिया अब देखो उपर लिखा है manage custom words and praises praises पे क्लिक करके यहाँ पर देखो मैं आपको बता देता हूँ मैंने कुछ list क्या हुआ है tape to view your list यहाँ पर देखो AC comment कोई भी मेरे comment section में नहीं मिलेगा जाओ जाके check कर लो मेरे किसी भी deals पर क्लिक करके comment में या कोई भी post है उस पर जाकर देख लो AC comment देखने को नहीं मिलेगा because मैंने filter लगा रखा है अब देखे guys आपको जिस word से example दे रहा हूँ आपको A word से allergy है A word आपके comment box में कोई भी न कर पाए add कर दीजिए इस तरीके से कहा हूँ आए यहाँ पर देखो सबस्व पूर आ गया है लिस्ट होगे example आपको कोई गाली बार-बार दी जा रही है मालो कोई कोई जितनी भी गाली है भाई मेरे को देनी नहीं आती जब गुस्सा आता है तो बहुत ज़्यादे देता हूँ लेकिन ऐसे नहीं आती है समयदारों में अपनी वीडियो में कभी गाली नहीं दी आप लोग समयदारों तो example दे रहा हूँ जितनी भी गाली है जो आपको comment box में पढ़ती है example मैं यहाँ पर देता हूँ mc इस तरीके से मैंने लिख दिया mc अब जो भी मेरे comment box में mc लिखेगा यहाँ पर यह add हो गया है इस तरीके से देखो यहाँ पर यह list हो जाएगा मैं एक बार बेख करता हूँ I think मैंने उसको already करका है mc को इसलिए वो list निवा यहाँ पर नीशे मिल जाएगा यह रादे को mc यहाँ पर मैंने already करका है तो जो भी आपको गालिया लगती है भाई यह मैं shortcut में लिख रहा हूँ अगर पूरी गाली पढ़ती है आपको पूरी गाली को यहाँ पर लिख दीजिए या फिर ऐसी कोई line है for example कोई भी line है इस तरीके से I love you example दे रहाँ कोई भी line है ऐसी line जिससे आपको नफ रहता है कि comment box में कोई भी न कर पाए आपको उसको add कर देना है या फिर कोई ऐसा hashtag है जिससे आपको नफ रहता है hashtag example दे रहाँ भाई मैंने love लिखा है आपको allergy है किसी ओर hashtag से वो आपके comment box में न कर पाए add कर दो या फिर कोई ऐसी emoji है जिससे आपको allergy है कि ये emoji मेरे comment box में कोई न कर पाए simply यहाँ पर click करने emoji में जाने है कोई भी emoji है इस तरह की कोई भी comment मीजे नहीं आएगी अगर करता भी कोई है instagram automatic उसको hide कर देगा hide all a section में कर देगा उस बंदे को नजर आएगी जिसने किया है hide all a section में जाके आपको नजर आएगी तीसरे बंदे को नजर नहीं आएगी उसके बाद वो comment आपको नहीं आएगा यही करता है बड़े-बड़े influencer समझ माया यह तो यह हो गया इतनी setting आपने कर लिया bake कर देने तरह आपको नीचे की ओरी scroll करने है यहाँ पर देखो आपको लिखा आएगा comment कहाँ पर है यह रहा simply इस पर आपको click कर देना है जैसी आप comment पर click करतो first option है block comment from simply इस पर click करने है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपको हर बार गलती comment करते हैं अगर आपकी नजरों में वो लोग है तो उनको block कर दीजिए ताकि वो negative comment आपको ना कर पाए कोई बंदा आपको बार बार परेसान कर रहा है example में technical safe को ले रहा हूँ भाई ये बंदा मेरे को बार बार परेसान करता है technical safe ठीक है ये बंदा मेरे को बार बार परेसान करता है तो आप उसको ऐसे block कर दीजिए हो गया जितने भी ऐसे बंदे हैं उनको search कर-कर block कर दो और वो यहाँ पर list हो जाएगे इस तरीके से यह बंदा block हो गया है यह बंदा मतलब account block नहीं हो आए comment block हो गया इस बंदे का यह बंदा मुझे आज के बाद comment नहीं कर पाएगा अगर आपको किसी से allergy है कि यह बंदा मिझे comment ना कर पाए तो इस तरीके से block कर दो वो बंदा कभी भी आपकी photo पर video पर comment नहीं कर पाएगा यहां से block आप कर सकते हो इस तरीके से मैं अभी unblock कर रहा हूँ बेचा रखो ठीक है इसके बाद है controls allow comment from इस पर आपको click कर देने है अगर आपने everyone कर रखा है इसका मतलब यह है कि आपको हर बंदा comment कर सकता है आपकी video पर आपकी photo पर लेकि वो आपको follow करता है या नहीं करता है follow कर रखा है तब भी कर पाएगा नहीं कर रखा है आपको follow तब भी comment कर पाएगा अगर आप कर दोगे people you follow पीपल यूफ फोलो का मतलब यह है आपकी फॉलोंगी लिस्ट में जितने भी बंदे है जिनको आपने फॉलो कर रहा है श्रिप वह ही आपकी वीडियो पर फोटो पर कमेंट कर पाएगे और बंदा नहीं कर पाएगा इसके बाद है यूवर फोलोवर्स आपके जितने भी फोलोवर्स है वो ही आपकी डिल्स पर आपकी फोटो पर कमेंट कर पाएगे एक्स्टरा बंदे नहीं कर पाएगे अगर आप ये वाला उप्सन सेलेट करोगे पीपल यूफ फोलो एंड यूवर फोलोवर्स जिन लोगो आपने follow कर रख़ा है जिन लोगों ने आपको follow कर रख़ा है जिन लोगों को आपने कर रख़ा है दोनों आपको comment कर पाएगे तो यहाँ पर आप everyone ही कर दीजी आप लोगों ने filter लगा रख़ा है इसलिए ठीक है इसके बाद है allow gif comment अगर आप इसको off कर दोगे आपके comment box में कोई भी gif send नहीं कर पाएगा gif क्या होता है मैं बताओंगा आपको अगर नहीं पता मैं इसको on कर दता हूँ अगर यह on है कोई भी मेरी वीडियो में gif कर पाएगा देखो gif क्या होता है वैसे मैंने आपकी पूरी setting करा दिया है comment की लेकिन last option समय जी लेजिए gif क्या होता है for example मैं इनके comment box में जाता हूँ देखो यह होता है gif जैसे ही मैं इस पर click करता हूँ तो यहाँ पर मैं किसी को भी gif इस तरीके से अगर इनका on है यहाँ पर मैं send कर पाऊँगा इस तरीके से happy monday मैंने इनको क्या गया है gif send कर दिया है इस तरीके से तो इस तरीके से अगर आप इसको वहाँ से ओप कर दोगे कोई भी आपके deals में gif send नहीं कर पाएगा potentially spam comment नहीं देख पाऊगे जिनके वैसे आप demotivate होड़ थे आज के बाद जितनी भी comment आपको आएगी वो सब positive होगी जिनको देखके आप खुस होगे ठीक है वीडियो को यहीं पर end कर देता है वीडियो को like, share, comment कर देना और channel को subscribe करके बिल लाक इनको और पिस कर देना एसी और वीडियो देखने के लिए